नमस्कार आप देखरें अन्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजू नरायन शुरुबात करेंगे खबरों की बीजेपी की विजे संकल्प यात्रा को लेकर रुद्प्याग में तैयारियां जोर उपर चल रही हैं जला संक्ठन के ओर से यात्रा को भवे और दिवे बनाने के लिए कारिकरताओं को जिम्यदारियां सौब दी गई है बीजेपी जला ध्यक्ष की माने तो यात्रा में 25-30,000 के बीच लोग स्वामिल होंगे और यात्रा के जरिये लोगों तक संदेश पहुँचाय जाएगा कि आने वाले विधानसवा चुनाओं में बीजेपी भारी बहुमा से दुबारा सत्ता पर वापसी करने वाली है रुद्प्याग की तस्वीरे 24 को यात्रा का भव्वे स्वागत यहां पर किया जाएगा दरसल रुद्प्याग में विजेश संकल्प यात्रा को लेकर तयारियां पहले से ही चल रही है ऐसे में जिला संक्ठन की ओर से यात्रों को भवे और दिवे बनाने के लिए कारकरताओं को जिम्मेदारियां भी सौब दी गई है बीजेपी जिला अध्यक्ष के माने तो यात्रा में 25-30,000 के बीच लोग शामिल होंगे और यात्रा के जरिये लोगों तक संदेश पहुँचाये जाएगा कि आने वाले विधानसवा चुनाव में बीजेपी भारी मुहमा से दोबारा सत्ता पर काबिज होने जा रही है देखो पूरा उत्रखंट प्रदेश में बीजेश संकल प्यात्रा का आगाज हो गया है और मानिय राष्टे अदेख जी जेपी नड़ा जी न गड़वाल जन के लिए हरिद्वार से हरी जन्डी देखा करके इस यात्रा को रहाना किया है और ये यात्रा प्रतेक विदान सवाओं से होकर के घुजरेगी जिसके तहर जो है चोबिस तारिक को रुद्वार जन्पत में यात्रा आने वाली है सितार गंज में कॉंग्रिस के कारकरताओं ने किसानों का धान का भुकतान उच्छी निमेल सितापूर से संचालित कराने की संबन में एसजेम प्रशासन के जरिये मुक्यमंत्री पुषकर सिंधामी को यापन भेजा यापन भी लिखा है कि तीन साल में किसानों का धान का भुकतान करने के लिए सरकार की तरफ से आसवाशन दिया गया था लेकिन खरीफ सत्र काफी समय पहले खत्म हो चुका है फिर भी आज तक किसानों की धान की फसल का बगाया भुकतान नहीं किया जा रहा है लालकोव विधान सभा कॉंग्रेस से विभाग की नई कारकारनी की खोशना आच हो गई है बीटे लंबे समय से कॉंग्रेस से विभाग की कारकारनी प्रतीक्षित चल रही थी जिसको लेकर कई कयास भी लगाए जा रहे थे लेकिन आज जिला अधियाक्ष रिंदर पाल आरे ने कॉंग्रेस प्रदेश अधियाक्ष की संसुत्री के बाद लालकोव विधान सभा श्यत्र की कारकारनी की खोशना कर दी बता दे कि कॉंग्रेस असी विभाग के जिला अधियाक्ष रिंदर पाल आरे कि अधिक्ष्टा में आईजिद बैटक में पहुंचे पूर क्यामनीत मंत्री हरीश श्यत्चंद्र दुर्ग्रपाल ने सभी नव मनोनीत पदादिकारें को दिशा नर्देश दिये हैं कि आने अधिक्ष्ट को और थाकत देने के लिए और हमारे ब्लोक अधिक्ष बनाए हैं महामंत्री बनाए हैं और लोग बनाए हैं इसका उद्येश यह कि है कि बिंदुखत्ता में कॉंग्रेस मजबत होगी जो आज हमने जो निक्ति पात्र दिया गये हैं संगठन के विस्तार के लिए कर रहे हैं हमने संगठन के विस्तार कर दिया है पूरी जो बिदान सभा हमारी जो लालकोवा है उसका अंतरगत हमारी जो पूरी बिदान सभा की हमने कारी करनी प्रड़ित की है जो 2022 हमारा मिशन है और हमने जो अमसादी विभाग के तो कारगानी हमारी कहीं पर कुछ लोग नहीं रखेगे तो आज पूरे कर देगे हैं दो हज़ार बाइस की चुनाव का बिगुल बसते ही निताओ का पार्टिय विदल कर इधर से उधर जाने का दौर शुरू हो चुका है बगवानपूर विधान सभा से बीजेपी पित्याशी रहे सुबूद राकेश ने भी बीजेपी को अलविदा कहकर बस्पा का दामन थाम लिया और आने वाले तीस तारीक में होने वाली व्रेली के तैयारी में लग गए हैं इसे कड़ी में भगवानपूर के विधायक ममतार राकेश से हमारे समाधातर ने खास बाच्वीत की सुरान क्या कुछ कहा ममतार राकेश ने आप सुरू दो हजार बाइस का चुनाओं फिलाल अपने चरम पर है नेता अपने मुवात के लिए पार्टी बदन रहे हैं या कोई भी हद्कर्ण अपने अपना रहे हैं इसी बीच भगवानपूर विधानसभा की बात करते हैं भगवानपूर विधानसभा में भाजपा के पूर पर सब्सक्राइब है ऊच्टाइब है है बज्सक्राइब किस परकार कोई कि शुगोद राकेष जी ने पार्टी बतली है। आपको क्या मानना है क्या गरेशवार निए। देखिए सबसे पहले तो आप मुझे कहा कि शुगोद राकेष जी ने अपने पिताजी शुर्गे बादू कली राम राकेष जी की पुर्नेती थी मनाई। मैं भी अपने सुर्गे बाबु जी कली राम राकेश जी को अपने सच्छे सिर्दा सुमनार्पित करती हूं, उनके चरणों में कोटी-कोटी नमन करती हूं। आप बात कर रहे हैं कि पुर्णेतिति मनाई अच्छी बात है, हर पुत्र को ये धर्म निभाना चाहिए अपने पिता की पुर्णेतिति मनानी चाहिए। अई बात बताईए, मैं आप से पूछना चाहती हूं। सुबोद राकेश जी अपने निजी स्वार्थों को लेकर के पार्टियां बदले। 2017 के चुनाव से पहले 2016 में उन्होंने उस दुख की घड़ी में जब पिता तुदले उनके बड़े भाई सुर्णेति राकेश जी का मेरे पती का निधन हुआ। जब उनके साथ की मुझे ज्यादा वशकता थी उस समय उनने मेरा साथ छोड़ा और मुझे छोड़ करके भार्जनता पार्टी में वो शाम लेकर अब फिर चुनाव सर्पर है अब फिर वो उस पार्टी को भी अर्विदा लेकर यानि उनके अपने निजी स्वार्थें उस शुरू किया अपने बड़े भाई की याद में राम लिला का विजन करते हैं और मातर तीन साल में ही आप उनसे पूछेएगा पिछले तीन साल से वो राम लिला का विजन नहीं करा रही है क्या भाई की याद खत्म हो गई और अपने भाई को जो बसपासे द्रिशित सब्सक्राइब करें तो मुझ भी कहिना गई जैसे सुनने में आता है कि वो कॉंग्रेस से जुड़े रहते थे जुड़े हुए नहीं इस बारे में क्या गता है आज सुबोध राकेश जी कह रहे है कि मैं अपने परिवार में शामिल हो गया मैं पूछना चाहती हूं सुब अब सुबोध राकेश जी की बात कहा तक करें सुबोध राकेश जी ने अपने पूझे पिता जी के देहावसान के बाद भारलंता पार्टी के बैनर पर उन्हें बिठा दिया अब सुरिंदर राकेश जी और हमारे बाबुजी कली राम राकेश जी मेरे पती और मेरे सुर् प्रचाने का काम कर रही हैं स्वर्ग में उनकी आत्मा हैं दोनों की और वहां पर उन्हें रहे लें जनता कि इस परकार से ज़ो जनता उनको सुईकार करेंगी या क्या रहे हैं या कि देखिए भगवान-पूर की सम्माने जनता बहुत समझदार है बहुत जावरूट है अब पेसला जनता के हाथ में है, मैं तो भगवानपुर की अधाली जनता की रिनी हूँ, आभारी हूँ, जिस तरह से भगवानपुर की सम्वानित जनता ने पूरू में निर्न लिया, 2015 में और 2017 में, जिस तरह से पूरा सहयोग, प्यार अशिरवाद अपना मुझे दिया, और मेरी आंखों से उस समय आशू पहुछे जम्म दुख के हदास आवे में तुम्ही गुली थी अथा दुख का पहाड मेरे उपर तूट पड़ा था और इस समय भी जब परिवार ने मेरा साथ छोड़ दिया सुबोध राकेश नी छोड़ दिया उनके पुरे परिवार ने मेरा साथ शूर दिया, अब भी भगवानकुर की धिधान सवा का पूरा परिवार, जो सुरिंदर राकेश जी का परिवार था, वो परिवार मेरे साथ है, और मरिणी हो आभारी हो भगवानकुर के सम्मानी जलता भी, आगे भी जलता सोच समझ कर फ जन्ता को अपने विष्मास में लेना होगा मश्वान stim कि ना है कि भगवानपूर की जन्ता हमेशा से उनके साथ हैि और हमेशा से उनके आशू विशुक राकेश को आशीरवात देने का काम क्या है आगे प değişchn refugee का चलता रहेगा तो ग साथ असित्तरी गार्व में आ स्वास मंत्री ने आईशमान योजना को लेकर सभासदू मैडिकल कॉलेज के डॉक्टर समेथ मीडिया कर्मियों से सुझाब लिए इस तोरा 95 से जादा लोगों ने अचला आईशमान योजना को लेकर अपने विचार रखें साथी स्वास सुवधाओं को दुरूस करने की बा मंत्री के सामने तमाम बाते रखी गई सुवास मंत्री डॉक्टर धंसिंग रावत ने कहा है कि अब तक प्रदेश में 4 लाग से जादा लोग आईशमान योजना का लाब ले चुके हैं ऐसे में लगाता 565 क्रोड रुपए अब तक इस योजना के तहट खर्च किये जा चुके हैं भारत के तहट हमने एक आरोग या संबाद कारिका में आपे रखा था जिसमें कि जितने हमारे वेने पेस्वी रोग लोग को भी बलाया गया था पत्रका लोगों को बलाया गया था समाज के सभी वरोगों को लोगों को बलाया गया था और बहुत अच्छा है कि लगबट 25 लोगों उन्हें आज यहां पे शुचा है और हमने आईस्वान भारत में एक रिकॉर्ड बना है उत्रा खंड़ा जिने उत्रा खंड़ में आने वाली 2022 के विधानसवा चुनाव को लेकर हरद्वार की खानपर विधानसवा सीट से बियस पे प्रतियार्शी चौधरी रवंद्र से हमारे एक संबादाता ने एक खास बाचीत की सोरान उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी आप सुनिये वाद 2022 का चुनाव का विधानसवा बच चुका है बस्पा ने खानपूर से चौधरी रविंद्र को अपना प्रतियासी बनाया है 2012 में चौधरी रविंद्र जो है वो बीजेपी से चुनाव लड़े थे और कुवर परणरव सिंग चैंपियन यहां से जीत कहते 2017 में इन्होंने अपनी किसम रजमाई निर्दलिय के तौर पर लेकिन इस बार जो है बस्पा से अपनी किसम रजमा रहे हैं इसे बात करते हैं क्या देख रहे हैं 2022 को लेकर किस तरह की चुनोंतिया हैं क्योंकि दो बार पहले भी चुनाव लड़े हैं परणरव सिंग के सामने इस बार कैसे विजय हासिल करेंगे 2022 का चुनाव जो है आपका ये अलग तरीके का चुनाव है ये लोगों के मान सम्मान और लोगों के स्वाभिमान का चुनाव है हम लोग इस विदान सभा चेतर में दो बार चुनाव लड़ चुके हैं अगर हमारे पस ये बहुजन समाज पार्टी का सिंबल चाहे 2012 में होता चाहे 2017 में होता तो ये चुनाव का रिजल्ट आपके पक्समाता है क्या मान रहे हैं आप दस साल से सक्री हैं इस चेतर में खानपुर में क्या-क्या कम्या दीख रही है जो कौर परनेसिंग चैंपियन जो है दो बार विधायक रहे हैं याँपे में हो बिकास नहीं कर अबहुत बड़ी समस्जा पानी निकासी को बहुत बड़ी समस्यास शिक्सा कि चिकित्सा की और लोगों के सब से बड़ी तो मानसमान की बँप बड़ी समस्या आप पराशूट परत्यस भी हूं आ रहे हैं Sounds e Smith इदर तो ये बिजनोर में मिलती है, उदर बढ़ी वाला में मिलती है, पुरुकाजी विधान सभा में, इदर ये मोड़ना विधान सभा में मिलती है, तो परेशूट परत्यास होगी तो इसका आप सीमां कर नहीं नहीं पता तो चुनाव क्या लड़ागी? इस बार पूर विजला पंचाज अध्यक्स जो है, सुवास वर्मा जी, जो आपके समाज से आते हैं, उन्हों ने आज जो है कांग्रेश जोएन की है, शायद कांग्रेश जो हैं उन पर दाओं खेल सकती है, क्या कहेंगे उनके बारे में? मैं किसी का चुनाव अलग-अलग पाड़्टों के सभी परत्यासी होते हैं, उनके चुनाव को में चैलेंज नी करता हूँ, मेरा तो अपना लोगों के बीच मलाड़ प्यार और मान सम्मानतों में करता हूँ अपने लोगों का, उसका रिजल्ट मुझे दिख रहा के 2022 के च अपने पानी की निकास्टी से लोगों के घरों तक अंदर तक उनका जीवाट जीना दुभर उन लोगों के घरों में तो पानी जो अपने आप में वास कर रहा है पिछले 15-20 सालों से वो खतम ही लंगे, आपके जो रोड, नाड़ी, खड़ंजे, शिक्सा, चिकित्सा, रोज, बेरोजगारी, इन सब हमारा फोकुस अगर आप विधायक बनते तो विकास के बाहर बाहेंगे यहां पर, कोई समस्या रहन जो खानपूर से बसपा के प्रत्यासी है, इनका साथ तोर से कहना है, यदि 2022 में जनता इन पर विश्वास दिकाती है, तो ये खानपूर का चुहुमी की लिकास करेंगे, मुहम्मद अजीम, नुजवर इंडिया, भरदवार, खानपूर श्रिनगर के गड़वाल विश्वी द्याले में जन सवाद कारकरम का आईजिन किया गया, आईजित कारकरम में प्रदेश के मुक्य मंत्री पुष्कर सिंग धामी ने शिर्कत की, कारकरम में पौड़ी के ग्राम प्रधानों के साथ मुक्य मंत्री को संबाद करना था, लेक लेकिन सीयम भाशन देकर चले गए। लेकिन माने मुख्यमंत्री जी लेकिन माने मुख्यमंत्री जी हमें आदे में दन्यबाद देकर चले गए। जी सब्सक्राइब पर्णा जाएं तो यहां पहुंचे अपने गाड़ी से पोंचे उसके बात आने के बावजूद। तो चार से घंटे के बाद जब उन्चे मिटिंग लेगी जब दामी जब पहुंचे तो सिरब पांट से आट मिट आट मिट आट मिट पर नौ मिट दो ए और वहाँ से बिना डंग से बात के वे निकल गए निताल पहुंचे परेटन सिचाई और संस्कुती मंत्री सत्पाल महराज को बीज़ोपी कारकरताओं ने फूल मालाओं से भवे स्वागत किया सत्पाल महराज निताल में ललित कलाक आदमी भारस सरकार और संस्कुतिक विभाग उत्राखन के सईयोग से रास्टे चित्रकलाज शिवर में पहुंचकर दीप प्रशुलित कर कारकरम का शुबारम किया इस उरान महराज ने परटन और स्टाइव भाग की 19 करोड 44 लाग 92 हजार के कई योजनाओं का लुकारपन और श्रीला नियास भी किया यानि ताल के तस्वीरें ललित कलाक आदमी का यहां पर खाटिन किया गया है इसकी आधार श्रीला रखी गई है 19 करोड 44 लाग 92 हजार के अंदर यह हमने बहुत से कामों का लुकारपन किया है और आगे भविष्व में हमारा यह प्रियास होगा कि मानि मुखमंत्री जी से भूमी प्राप्त करने के बाद हम यहां उत्राखन में ललित कलाक आदमी को स्थापित करें ताके यहां के कलाकारों को आगे बढ़ने का सौभागे मिले और उनकी जो प्रतिभा है वो आगे प्रकट हो जिसके लिए पूरे प्रियास किये से टिकेट मांगने वाले दावेदारों के अंटर्विव लिया बड़ी संक्या में दावेदार हिद्वार पहुंचे आपको तादे के रिद्वार की जोळापुर विधान सभा से ऐसे दावेदार निकले जिन्होंने राजनीती में आने के लिए अपनी सरकारी नौकरी छो सबसे बढ़ी चीज है वहां बेरोजगारी की समस्या क्योंकि बहुत से लोग बहुत से ग्रामीरी जो मैंने विजिट किया वह सारे के सारे कहीं ने कहीं बेरोजगारी डंसे हुए हैं लेकिन कई पार्टियों ने कहा है ना कि बेरोजगारी दूर करेंगे युवाओं को साथ लेके चलेंगे तमाम नारे दे रहे हैं पर कैसे करेंगे ये कोई नहीं बोल रहा है पार्टियों ने कहा है रुद्प्रियाग के जातर स्थानों पर श्रीत लहर के प्रकोप से लोग परिशान हैं बीते एक सब्ता से कड़ाके की ठंड से लोगों का पुरा हाल है सुबाश शाम तक चल रही श्रीत लहर से लोगों की मुश्किले और जादा बढ़ रही हैं वही नगरपालिका और नगरपंचातों के और से खुद के संसादनों से अलाव जलाकर लोगों को ठंड से रहा दिलाने का प्रयास भी किया जा रहा है बतादे कि जले भर में बीते एक सब्ता से ठंड बढ़ गई है पताई भी जा रहा है कि अगर कुछ दिनों में बारी शुई तो ठंड और जादा बढ़ सकती है और जादा सतब बरपा सकती है बताद सतिन करा है जाने समस्ता खुझा में व्लाव के बाउस्ता करेंगे जादा समस्यादी बढ़ बलाब करेंगे झाल जादा क्पडएर stubéd को ठंड एक बनुद्द्य रहा है लुषा फ्सक्स्ट में को व्ल dispARS र chromाट रहा तो लोगों करेंगे बसर्टा पाइपास इन जबों पे अलाउट की ब्योस्था की देए है रायवाला थाना पुलिस ने एक युवक को गांचे की तसकरी करने की आरूप में गिरफ़तार किया वहीं पुलिस ने युवक से बरामत स्कूर्टी के अंदर एक किलो तिन सु साज क्राम गांचा बरामत किया है पुलिस ने आरूपी के खिलाब समधित धारा में मुकदमा दर्च कर लिया पुश्टाज बे युवक ने बताया कि कम समय में ज़्यादा रूपे कमाने की लालश में उसने मादर पदार्दों की तसकरी करनी शिरू कर दी थी फिलहाल पुरुस ने गिरफ़तार कर अभियुक्त को चेल फेस दिया है अर्याना की तर्च पर ग्रेड वितनमान और आउट सोर्स से भरती प्रक्रिया को समाप्त करने की मांगों को लेकर रास्टे स्वास्त मिशन समयदा कर्मचारियों ने जला मुक्याले रुद्प्याग में जोर्दार प्रदर्शन कर सरकार के खिलाफ नारे बाजी की इसके बाद मुक्याले के नए बस अर्दी पर सभा कायजन किया गया जिसमें सरकार पर कर्मचारियों के साथ उप्पिरन का आरूप भी लगाए गया है बतादें कि राज़्टे स्वास समिशन संवेदा कर्मचारी अपनी दो सुत्रे मांगों को लेकर कारे बहिशकार कर रही है उनका कारे बहिशकार सोलवे दिन भी जारी रहा और उन्होंने जिला मुक्याले मेरे ले निकाल कर जोरदार प्रदर्शन कर सरकार के खिलाब जमकर नारे बाजी भी की है हमारा जो धर्ना चल रहा है सुर्णा दिन आज हो गए है और ये दो सुत्रिया मांगों को लेकर हमारा धर्ना परसंद लगातार जारी है बढ़ते शेरी करंण की कारण पूरा पूरे देश के लिए परिशानी का सýब बन रहा है लेकिन चमोली के कंड़ प्रयाग निगरपालिका ने इसका हन निकालकर दोसी नगरपालिकाओं के लिएक बिसाल भी पेश कर दी है निगरपालिका कंड़ प्रयाग ने 2013 से अब तक 29 सालों में खुरा बेज कर 14 लाह उर्पे की आयह हांसिल कर ली है जुससे करण प्रियाग नगरपालिका के इन दिनों खूब वहवाई हो रही है हमने अभी डोर टोर कलेक्शन में जो है अभी तक जो है इनकम प्राप्त हो चुकी है और ग्यारा जो है प्राइडर मित्रों को रोजगारी में लगा प्रियावरान को जो लोग कोड़ा ऐसे फैंक देता है उसे नुक्षान होता है हमने सोचा कि प्रियावरान बचाने के लिए हम इसका क्यों न सत्वियों किया जाए पिशले दिनों से चमुली के कई विकास खंडों में लगातार भालूं का अतंक देखने को मिल रहा है लोग बड़ी संख्या में लगातार जख्मी होकर जान बचाती हुए नजर आते हैं विकास खंड थराले के रुईसान ग्राम पंच्राइक में पिशले दिनों में साथ लोगों पर भालूं ने हमला कर बुरी तरह से घायल कर दिया जिसमें दो लोगों का अभी भी अलग अलग अस्पतालों मिलाच चल रहा है बतादे कि आज पिर रुईसान में भालू ने एक युवक और एक महला पर हमला कर लहुलवान कर दिया जिसके बाद परिजनों और ग्रामिनों ने घायल को थराले सामदा एक स्वासकेंदर में इलाज के लिए पहुँचाया बतादे कि अभी तक वनभा के तरफ से इस पूरे मामले में कोई कारवाई नहीं की जा रही है यहाँ पर जो आईरिन भालू का आतंक हो रहा है आज मी जो तारा गटना हुई है इसमें एक युवक और एक महला जो कि भालू ने जखमी किया है गंबी रूप से और उनका भी जो है कि नजदी की स्वास्तिया के अंदर थराली में एडमिट किया गया है पहले भी एक डो मैने के भीच में ही यहाँ पर जो आड़ नौक अटनाई हुई हैं उसमें भी जो लोग जखमी थे गुदाली राम जी और लगपत राम जी अभी भी हायर सेंटर मे एडमिट हैं और यह जो भालू का आतंक बना हुआ है इससे लोग घरों से बाहर नहीं निकल पारे सोल छेत्र में रुषान ग्राम पंचैत के अंतरगत यह पांचवी घटना एक महने के अंदर घटी है और जो कि बहुत दुरभाग्य पूर्ण बात है कि आज तक भी बन भ हुआ हम लोग मार सके चमोरी की दुरस्त और तैसिल स्तर जनता की शिकायतों को सुनने और उसका समधान कराने के स्वाशन के रदेशों का असर दिखनी लगा है चमोरी की विकास खंड नंदा नगर में आज जी तैसिल दिवस में बड़ी संख्या में जनता अपनी शिकायत और समस्याय लेकर पहुंची जुसमें एक दिन में 61 शिकायते दर्च की गई मुखे विकास अधिकारी वरुन शौधुरी ने फर्यादियों की समस्याय सुनी है जिन में से 46 शिकायतों का मौके पर ही निस्तारन किया है बड़ती ठंड को देकर एद्वार की मेयर इंता शर्मा ने देर राथ एद्वार के रेन बसेरों का निरिक्षन किया है तरान इंता शर्मा के साथ कहीं कॉग्रस के लिएता और कार्यकरता भी मौके पर मौटूद रहे हरद्वार की मेयर इंता शर्मा ने सबसे पहले हरद्वार के अलतनन्दा घाट के पास स्थित रेन बसेरों का निरिक्षन किया जहां पर उन्हें रेन बसेरे पर लगे शीशे तूटे हुए दिखाए दिये मंगलौर में महीनों से धने पर बैठे किसानों की मांग पूरी होनी के बाद सभी राज्यों के किसान अपने खर लौटाए उत्रखन प्रदेश से भी तेरह महीनों से आंदुलन पर बैठे किसान की खर वापसी हो गई है गर वापसे के बाद अपनी खेती में पूरी तरह मगन किसानों के चेहरे खिल उठे हैं आंदूलन पर गई किसानों के गैर मौज़ूदगी में किसानों की महिलाओं और बच्चों ने ही खेती को समाला था आपको ताने कि मंगलौर शेत्र किसान बहुले शेत्र है सैख्रों की संख्या में उत्राखन के किसानों ने कि शिबल कानून के विरोध में दिली में बैट आंदोलन में हिस्सा लिया था तो मंगलौर की तस्वीरे जोहां पर किसानों की खर वापसे के बाद किसानों की चेहरे खिले खिले नजर आ रहे हैं तो मंगलोर में महीनों से धाने पर बैठे किसानों के मांगे पुल्धूनी के बाद सभी राजो के किसान अपने खर बापस लोट आए हैं। किसानों का ध्यान जादर आया कभी भी बोर्डों की कोल आ जाती किसानों को तुरंत बोर्डों के लिए रवाना होना पुड़ा था अबने रहें नियूस वाल इंडिया के साथ हैं।